हेलो प्यारे बच्चों, तो कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका अपने YouTube channel ESZ Academy में, और मैं कपिल आज आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं यूकेपीएससी जेई 2021 के मैकेनिकल इंजीनियरिंग का डिटेल्ड सिलेबस और उसका पैटर्न क्या होने वाला है एग्जाम का, और कैसे आपका Strategy रहना चाहिए इस मैकेनिकल इंजीनियरिंग के सिलेबस को कंप्लीट करने का और इस यूकेपीएससी एग्जाम के महायुद्ध में अपीयर होने का। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं चाणक्य नीति का महामंत्र। चाणक्य नीति का महामंत्र का तात्पर्य यह है दोस्तों, जब तक आपका निशाना सटीक ना हो, जब तक आपका लक्ष्य सटीक ना हो, तब तक आप उसको साधने की कोशिश ना करें। पहले इस पूरे पेपर के पैटर्न को समझें, उसके सिलेबस को समझें, उसकी नीड को समझें और फिर अपनी प्रिपरेशन को उसी डायरेक्शन में लगाएं, और तभी आपको एक निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी और निश्चित मिलेगी। तो चलिए इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा और आपको जरूर इस वीडियो से आप कुछ ऐसा लेकर जाएंगे जो आपके आने वाले एग्जाम में आपको बहुत हेल्प करेगा और आपको कहीं ना कहीं सिलेक्शन जरूर दिलाने में मदद करेगा। तो दोस्तों, आज हमारा एक महायुद्ध का आगाज हो गया है। हम इस निश्चित, देखिए कितनी अच्छी लाइन लिखी हुई है कि निश्चित सफलता के लिए सही रणनीति बनाना जरूरी है। ये बिल्कुल ही 100% सही सही बात है बच्चों की। अगर आपका एक, एक रणनीति आपके पास अच्छी नहीं है तो आप उस तरीके का परफॉर्मेंस नहीं दे पाएंगे जैसा आपको रिक्वायरमेंट है। आप अभी समझेंगे कि एग्जाम का पैटर्न क्या है। मैं जल्दी जल्दी आपको एग्जाम का पैटर्न समझाऊंगा क्योंकि आप काफ़ी बार इस चीज़ को देख चुके होंगे शायद से। चलिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग का एग्जाम का पैटर्न की बात करते हैं दोस्तों। देखिए पैटर्न सेम इसका पैटर्न है यूकेपीएससी का, जो पैटर्न इसका, इसमें दो फेजेस में आपका एग्जाम होगा। एक रिटर्न फेज में आपका एग्जाम होगा, दूसरा आपका इंटरव्यू फेज है। रिटर्न में आपके जो मार्क्स आपका होगा वो 920 मार्क्स का आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होने वाला है। इसको भी दो सेक्टर में यानी कि दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। कैसे? एक आपका टेक्निकल का होगा जिसमें आपका 720 मार्क्स का टेक्निकल का रिटर्न होगा और नॉन टेक में आपका 200 मार्क्स के दो पेपर होंगे, एक हिंदी का पेपर और एक इंग्लिश का पेपर, दोनों का 100 100 मार्क्स का आपका पेपर होने वाला है। टेक्निकल में आपके पेपर 1 और पेपर 2 में डिवाइड किया गया है, जिसमें पेपर 1 में आपके पास 180 क्वेश्चन होंगे 360 मार्क्स के, यानी कि ईच क्वेश्चन 2 मार्क्स का होने वाला। पेपर 2 में भी आपका बिल्कुल सेम 180 360 आपका वेटेज होने वाला है। तो आप 720 टेक्निकल, 200 आपका नॉन टेक, यानी कि टोटल रिटर्न होता है आपका 920 प्लस आपका 100 का इंटरव्यू, तो आपका टोटल जो पेपर होगा वो one hundred and one thousand and twenty, यानी कि 1020 नंबर का आपका टोटल एग्जामिनेशन होने वाला है।
दोस्तों, इसमें समझने वाली बात यह है कि यूकेपीएससी ने अपने नोटिफिकेशन में साफ-साफ लिख दिया है कि आपको जनरल कैटेगरी में मिनिमम 45% आपका इंटरव्यू प्लस रिटर्न के मार्क्स होने चाहिए। इसका मतलब 1020 का मिनिमम 45%, इसका मतलब आपको कितना मार्क्स तो चाहिए ही चाहिए, आपको मिनिमम 259 तो चाहिए ही मिनिमम। इस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए आपको 459 इंटरव्यू प्लस रिटर्न में आपको चाहिए ही चाहिए। तो अब आप समझेंगे कि इस एग्जाम की डिमांड क्या है। इस एग्जाम की डिमांड है कि आप बैठो और डिटेल्ड में पढ़ो चीज़ों को और इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए आगे बढ़ो। तो चलिए अब थोड़ा बहुत मैं आपको बताता हूं कि क्या आपका सिलेबस है। देखिए, सिलेबस में आपका पेपर वन और पेपर टू का सिलेबस हम डिस्कस करेंगे, डिटेल में थोड़ा बहुत समझेंगे कि आपको कहाँ से किस तरीके से अप्रोच करना है, क्योंकि सिलेबस जो आपका डिवाइड है दोनों ही पेपर में सेक्शन बी जो पार्ट है, चाहे वो पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो, उनका सेक्शन बी का सिलेबस थोड़ा सा एक इस तरीके का सिलेबस है कि उसको जनरली हम प्रीफर पढ़ना पसंद नहीं करते, क्योंकि वो थोड़ा सा बोरिंग टाइप का सिलेबस है, क्योंकि उसमें प्रोडक्शन और इंडस्ट्रियल का एलिमेंट ज़्यादा है। प्रोडक्शन, इंडस्ट्रियल, मटेरियल साइंस, इनका एलिमेंट ज़्यादा है और ये जनरली इस तरीके का सेक्टर होता है जिसको जनरली स्टूडेंट भी अवॉइड करते हैं, पढ़ने का इंटरेस्ट पैदा नहीं होता इन चीज़ों में, क्योंकि ये प्रैक्टिकल टाइप ऑफ सिनेरियो में काम आती है। अगर प्रैक्टिकली आप चीज़ों को देख लोगे तो आप कभी भूलोगे नहीं, लेकिन पढ़ने में थोड़ा सा इंटरेस्ट की बात है खाली। और हम कोशिश करेंगे कि हम सिलेबस को इस तरीके से बाइफर्केट करें कि आप इजीली समझ पाओ कि आपको पढ़ना क्या है, क्या आपके सोर्सेज होने वाले हैं, कहाँ से आपको पढ़ना चाहिए। तो चलिए पेपर वन में आपका सेक्शन वन की बात करते हैं। देखिए, जो भी आपका सिलेबस है डिप्लोमा लेवल का है तो बहुत हाई फाई करने की जरूरत नहीं है, हम देखेंगे कैसे इसको हम समझेंगे चीज़ों को। सेक्शन ए में आपका सबसे पहले आता है अप्लाइड मैकेनिक्स। देखिए, अप्लाइड मैकेनिक्स में आपके जो टॉपिक्स डिवाइड किए गए हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं स्क्रीन पर। आपको फोर्स, फोर्स के अंदर आपको पूरे के पूरा लिखा हुआ है, आप यहाँ से। और एक और बच्चे, मैं आपको आगे जाने से पहले एक बात बता देना चाहता हूँ, आप इस पूरे सिलेबस की जो हमने आपके सामने रखा हुआ है इसको बाइफर्केट कर कर आपको छोटे छोटे टॉपिक्स में आपको सिलेबस तोड़कर जो दे दिया गया है, इसकी पीडीएफ आप यहाँ से वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से आप इसकी डिटेल पूरा का पूरा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और टॉपिक वाइज आप अपने सिलेबस को तोड़कर उसकी तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए देखिए, आपके पास सबसे पहले आता है फोर्सेस। फोर्सेस में आपके पास कुछ बेसिक जो थ्योरम्स होती हैं वो दी हुई हैं मैकेनिक्स की। आपने आ, अपने डिप्लोमा में फर्स्ट ईयर में आप अप्लाइड मैकेनिक्स पढ़ते हैं, वहाँ आपने इसको पढ़ा होगा। इसमें ट्रांसमिसिबिलिटी, मूवमेंट्स एंड कपल्स है ना, फनिकुलर पॉलीगॉन थ्योरम है, लैमिस थ्योरम है और वेरिगोन थ्योरम्स है। तो आप इनको थोड़ा थोड़ा इनके बारे में पढ़ कर जाएँ। फ्रिक्शन के बारे में आप देखेंगे, मशीन्स के बारे में देखेंगे, लिफ्टिंग मैकेनिज्म मशीन्स के बारे में देखेंगे। देखिए, ये थोड़ा सा चीज़ें मैकेनिक्स की केवल एलिमेंट डाला गया है, केवल बेसिक बेसिक टर्म्स उसमें पूछी गई हैं, बेसिक बेसिक बातें आपको जान के जाना ही हैं, ताकि आप एटलीस्ट न्यूमेरिकल तो नहीं, एटलीस्ट उनसे आने वाली थ्योरेटिकल क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट कर पाएँ अच्छे से। फिर आपके पास आता है आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल से थोड़ा सा पार्ट निकल के आता है, जिसमें आपका स्ट्रेस एंड स्ट्रेन डायग्राम, आपको वो स्ट्रेस एंड स्ट्रेन आपको पूरा पढ़कर जाना है।
ठीक है, कंपोजिट सेक्शन की भी बात की गई है तो इसको भी ध्यान से देखें इस टॉपिक को। बीम्स एंड ट्रसेस के बारे में आपका जो पूरा सोम का सोम का पार्ट है, आप इसको अच्छे से पढ़कर जाएं। फिर आपका ग्राफिकल मेथड्स आपके आते हैं analytical method joints and sections के लिए, thin cylinder and spherical shells आपका आता है। फिर आपका theory of machines and automobile technology आती है, जिसमें आपका स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म आता है। आपका टॉम का सब्जेक्ट सिलेबस आता है, थ्योरी ऑफ मशीन आपका स्टार्ट होता है। देखिए पिछले बार अगर पेपर आप देखेंगे तो टॉम से काफ़ी कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं और जो उसका इंटरेस्टिंग जो एरिया ऑफ क्वेश्चन रहा है वो मैं आपको यहाँ थोड़ा वीडियो में दिखाने की कोशिश करता हूँ। उसने गियर ट्रेन से सवाल पूछे हैं, ठीक ठाक सवाल पूछे हैं। उसने गवर्नर से ठीक सवाल पूछे थे, नीचे आपको गवर्नर भी दिखाई देगा। और क्लचेस से भी एक दो सवाल उसने एक दो सवाल क्लच से पूछा हुआ है, कैम से भी एक दो सवाल उसने पूछा हुआ है। आप पिछले बार के पेपर से थोड़ा सा अंदाज़ा लगाएं, गवर्नर से बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके गवर्नर से पूछे गए हैं। गवर्नर से काफ़ी क्वेश्चन पिछले बार 2016 के पेपर में पूछे थे। और वहीं ऊपर फ्रिक्शन वाला जो अपने मैकेनिक्स में फ्रिक्शन वाला पार्ट था वहाँ से भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इनको इग्नोर ना करें, इनके ऊपर डिटेल में थोड़ा बहुत पढ़कर जाएँ ताकि आप वहाँ पर क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाएँ, क्योंकि कॉम्पिटिशन टफ होने वाला है, ये बात आप बिल्कुल अपने दिमाग में बांध कर चलिएगा। फिर आता है मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड। कि मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड में आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटीरियल का ही पार्ट है, जिसमें आपके स्ट्रेंथ ऑफ मटीरियल के कुछ क्वेश्चन देखिए बीम बहुत इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे पिछली बार भी, तो आपका मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मटीरियल आप पढ़ेंगे, थोड़ा बहुत यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इनको ध्यान से देखकर जाएं। Shear force and bending moment, आपका डिफ्लेक्शन वाला पूरा analysis of cases of concentrated and uniformly distributed load, इसके बारे में डिटेल में पढ़ें इन चीज़ों को, क्योंकि ये तो बहुत ही अच्छा एरिया है आपका नंबरिंग और स्कोरिंग करने के लिए। तो याद रखिएगा कि इस बार आपका जो पेपर का पैटर्न है, या फिर मैं कहूँ सिलेबस जो बटा हुआ है, सेक्शन ए आपका जनरली मैं कन्वेंशनल टाइप कह सकता हूँ। सेक्शन ए कन्वेंशनल टाइप मतलब वो पार्ट है जिसमें आपके सारे के सारे मेजर सब्जेक्ट्स हैं, इसमें आपके सारे मैकेनिकल के मेजर सब्जेक्ट्स हैं सेक्शन ए में। तो यहाँ आपका स्कोर अच्छा करने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं, आपको अपना मैक्सिमम स्कोर यहीं से गेन करना है। सेक्शन बी में आपका एक लूज एंड छोड़ा हुआ है। लूज एंड मतलब एक ऐसा सेक्शन है दोनों ही पेपर में जो जनरली कुछ टिपिकल लग सकता है, क्योंकि उसमें सब कुछ डिटेल थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ना पड़ेगा पड़ेगा। तो यहाँ मैं मानता हूँ कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो डिटेल्ड इन डेप्थ थ्योरी होगी कहीं ना कहीं से, जो शायद किसी ने सुना भी ना हो। तो इसीलिए आपका जो मेजर पार्ट है सेक्शन ए पर थोड़ा फोकस करके चलें बढ़िया से। यहाँ से कोशिश करें कि मैक्सिमम नंबर आप सेक्शन ए के क्वेश्चन से गेन कर पाएँ, और सेक्शन बी में आप जितना भी पोर्शन आप पढ़ें उसको भी सॉलिड पढ़कर जाएँ। और अपना जो इंटरेस्टिंग आपको लगता है कि हाँ यार ये वाला पार्ट मैं पढ़ सकता हूँ और मुझे अच्छा लग रहा है, तो उस पार्ट को पहले प्रेफरेंस दें और कोशिश करें कि वहाँ से नंबर आप गेन कर पाएँ अपने एग्जाम में।
तो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का जो जनरल सिलेबस है वही सिलेबस आपको पूरा का पूरा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का सिलेबस दिया हुआ है, कोई भी टॉपिक को छोड़ा नहीं गया। जितना भी सिलेबस आप पढ़ते हैं डिप्लोमा लेवल में पूरा का पूरा सिलेबस है आपके पास। और कुछ चीज़ों का आपको बस थोड़ा समझ लेना चाहिए। जो भी सिलेबस आप ध्यान से देखोगे, जो भी चीज़ ब्रैकेट में लिखी हुई है इस पर बहुत अच्छे से फोकस करना है। साफ साफ पूछा गया अगर स्प्रिंग आएगा तो आपको अगर कुछ भी आएगा तो सिंपल न्यूमेरिकल छोटा मोटा और कोई भी प्रूफ वाला फॉर्मूला नहीं पूछा जाने वाला। ऐसे कॉलम एंड स्ट्रट में साफ साफ लिखा नो डेरिवेशन, किसी भी प्रकार का कोई भी डेरिवेशन आपको डिमांड नहीं है। यूलर और रैंकिन फॉर्मूला का छोटा मोटा कोई भी न्यूमेरिकल टाइप का आपको पूछा जाएगा। तो पूरे सिलेबस में बहुत सी जगह ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है, इन चीज़ों को बहुत ध्यान से देखना, खासकर सेक्शन बी में। सेक्शन बी का थ्योरेटिकल सिलेबस इतना ज़्यादा है कि इसको पूरे करने में आफत आ जाएगी, लेकिन कोशिश यही करनी है कि जो ब्रैकेट में लिखा हुआ है इस पर ध्यान देते हुए हमें अपना कोर्स कंटेंट बना के चलना है। पेपर वन का सेक्शन बी आप यहाँ देख सकते हैं। देखिए इसमें आपको मटीरियल साइंस, मटीरियल साइंस में पूरा का पूरा मटीरियल साइंस जनरल जो जो टॉपिक्स होते हैं सब उन्होंने पूछ ही लिए हैं। आपसे मटीरियल के बारे में पूछा है, मटीरियल आपको डिफरेंट टाइप ऑफ मटीरियल्स हैं उनके अलॉयज के बारे में थोड़ा बेसिक नॉलेज आपको लेनी चाहिए, है ना। देखो basic knowledge of their production के बारे में आपको छोटा छोटा पता होना चाहिए, बेसिक्स बातें। स्ट्रक्चर ऑफ मटीरियल आपसे पूछा हुआ है, स्ट्रक्चर ऑफ मटीरियल में आपको क्रिस्टलोग्राफी के बारे में आपको बेसिक चीज़ें पता होना चाहिए, क्या क्रिस्टलोग्राफी है, कितने क्रिस्टल स्ट्रक्चर्स होते हैं, क्या डिफेक्ट्स होते हैं क्रिस्टल्स के अंदर, है ना। ये सारी चीज़ें आप थोड़ा थोड़ा F C C, B C C, S C P, ये स्ट्रक्चर क्रिस्टल्स आप पढ़ के जाएँ। हीट ट्रीटमेंट के बारे में पूछा हुआ, देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये मटेरियल साइंस में क्वेश्चंस बनने के सबसे चांस होते हैं हीट ट्रीटमेंट से, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस निकल कर आते हैं। और स्ट्रक्चर ऑफ मटीरियल और हीट ट्रीटमेंट, इन दो टॉपिक्स को अच्छे से डिटेल में पढ़ें ताकि आप वहाँ पर क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कर पाएँ। ठीक है, हीट ट्रीटमेंट में आपको सारे प्रोसेस दिए हुए हैं, टीटीटी भी दिया हुआ है, आपको आयरन इक्विलिब्रियम डायग्राम भी दिया हुआ है, आपको सब पढ़कर जाना है, अच्छे से थोड़ा पढ़कर जाए आयरन, क्योंकि ये दो टॉपिक बहुत ही पसंदीदा टॉपिक होते हैं किसी भी एग्जाम में। आयरन कार्बन डायग्राम और टीटीटी कर्व से काफ़ी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, और फिर हीट ट्रीटमेंट में जितने भी प्रोसेस आगे भी हैं ये भी अच्छे खासे क्वेश्चंस बनाते हैं, है ना। फिर आपका अलॉय एलिमेंट्स हैं, इसको प्लीज़ इसको इग्नोर करें, ये ओ है, अलॉय एलिमेंट्स हो गए। इसमें आपको अलग अलग मटेरियल के अलॉइंग इफेक्ट्स को जान, जान लेना चाहिए, बेसिक थ्योरी आप पढ़ सकते हैं। नॉन फेरस मटेरियल्स होता है आपका, फिर नॉन मेटेलिक मटेरियल्स के बारे में भी आपको प्लास्टिक, टिम्बर, पॉलीमर के बारे में भी आपको थोड़ा बहुत पढ़ लेना है। ग्लास, वूल, जो आजकल करंट में कंपोजिट्स चल रहे हैं, प्लास्टिक पॉलीमर कंपोजिट्स, उनके बारे में थोड़ा थोड़ा डिटेल्स में पढ़ लें, थोड़ा थोड़ा उनके बारे में जानकर जाएँ। फिर आपका इलेक्ट्रिक इंसुलेशन मटेरियल्स होते हैं, इनके बारे में भी एक छोटा मोटा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट इसमें पार्ट है, या बेकेलाइट के बारे में पढ़कर जाएं। बेकेलाइट एक बहुत इंपॉर्टेंट आपका थर्मोसेट प्लास्टिक होता है, तो इसके बारे में थोड़ा पढ़ें। इससे क्वेश्चन पूछा था, इसमें क्वेश्चन जनरली यही बनता है कि बेकेलाइट किस प्रकार का प्लास्टिक है, तो वो थर्मोसेट है, बेकेलाइट एक थर्मोसेट होता है। तो थर्मोसेट एंड थर्मोप्लास्टिक के बारे में पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या चीज़ें होने वाली हैं और कैसे इनको काम करना है।
ठीक है। फिर आपका डिज़ाइन एंड एस्टिम-, एस्टिमेटिंग, ये एक नया टाइप का टॉपिक इन्होंने ऐड कर दिया, शायद ही किसी ने इस चीज़ को, इस टर्म को कभी सुना हो, डिज़ाइन एंड एस्टिमेटिंग। एस्टिमेटिंग वाला जो पार्ट है ये बहुत ही यूनिक फीचर है आपके इस सिलेबस का, सेक्शन बी पार्ट पेपर वन का बहुत ही यूनिक फीचर है। अब बहुत ही इंटरेस्टिंग भी फीचर है, आप अगर इसको थोड़ा फोकस करेंगे आपको मज़ा भी आने वाला है इसको देखने में। आप जनरल चीज़ों को समझोगे कि एक्चुअल में मैकेनिकल काम कैसे कर रहे हैं, कैसे आप एक मैकेनिकल इंजीनियर की तरह काम करोगे आगे। इसमें आपका general design consideration for machine parts के बारे में आपसे बताया गया, safety factors, mechanical properties of material, मतलब ऊपर का ही कुछ एलिमेंट इसमें, यानी कि मटेरियल साइंस और स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का कुछ एलिमेंट इसमें ऐड कर दिया गया, बाकी कुछ नया इसके अंदर नहीं है। थोड़ा सा स्टेप्स इन मशीन डिज़ाइन आपको थ्योरेटिकल पार्ट समझना होगा, कैसे कैसे आप मशीन डिज़ाइन को, मशीन पार्ट्स को डिज़ाइन करते हो, है ना, ये सब चीज़ें आपको इसमें पढ़नी है। इसमें आपका डायरेक्ट एंड शियर लोड्स हैं, आप इसको थोड़ा बहुत ऊपर से पढ़ के आओगे और यहाँ आकर उसकी एप्लीकेशन, जब जो आप स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में पढ़ोगे उसका एप्लीकेशन आप यहाँ लगाओगे, बस इतना आपको याद रखते हुए चलना है, ठीक है। ये जनरली मशीन डिज़ाइन का पार्ट है हमारे पास, तो आप जो सोम में पढ़ोगे वो सारा का सारा यहाँ अप्लाई होगा अपन डिजाइनिंग पार्ट में। बेंडिंग मोमेंट आप जो सोम में पढ़ोगे उसको यहाँ फिर उसको डिज़ाइन करना है, कुछ एलिमेंट्स आप डिज़ाइन करोगे तो वो सब एप्लीकेशन पार्ट है ये उन सब चीज़ों का जो आप ऊपर पढ़ने वाले हो। ट्विस्टिंग मोमेंट जो आप वहाँ पढ़ोगे उसको यहाँ अप्लाई करोगे, समझोगे कि कैसे कीज़ बनती हैं, कैसे कपलिंग्स बोल्ट्स क्या होते हैं, किस तरीके से होलो शाफ्ट को कैसे जोड़ा जाता है, दो शाफ्ट को जोड़ना या फिर पुली और शाफ्ट को जोड़ना, तो किस तरह से की का फंक्शन क्या होता है, कैसे डिज़ाइन करना है। विटेड एंड वेल्डेड जॉइंट्स होते हैं, आपको डिफरेंट टाइप ऑफ जॉइंट्स के बारे में पढ़ोगे, कुछ टेम्परेरी जॉइंट्स होते हैं, कुछ परमानेंट जॉइंट्स होते हैं, कोई सेमी टेम्परेरी जॉइंट्स होते हैं, सेमी परमानेंट जॉइंट्स होते हैं। ये सब चीज़ें आप यहाँ से इस डिटेल सिलेबस में समझोगे और उनमें लगने वाले लोड कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है, कैसे उनका फेलियर हो सकता है, कहाँ उनमें शेयर स्ट्रेसेस डेवलप होती हैं, कहाँ मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस डेवलप होती है, कौन सबसे वीकर सेक्शन होते हैं, इस तरह के कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। आपको इन चीज़ों को ढंग से पढ़ना है। टाइप्स ऑफ जॉइंट्स भी आपसे डिमांड किया जा सकता है, लैप जॉइंट और बट जॉइंट के बारे में, तो इन फिलेट जॉइंट के बारे में, इन चीज़ों को आप इस टॉपिक में पढ़ेंगे। फिर आपके पास रोलिंग एलिमेंट्स ऑफ बियरिंग्स आते हैं, इसमें आप बियरिंग्स के बारे में पढ़ोगे, जिसमें एक मेन ही टॉपिक है equivalent load, dynamic capacity, life of bearing, ये आप यहाँ से पढ़ोगे। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भी आपका रोलिंग, यहीं से बियरिंग में आप यहीं से आपके क्वेश्चंस बनते हैं। देखिए बियरिंग जब आप पढ़ोगे तो आप पढ़ोगे कि दो तीन आपके जितने प्रकार के बियरिंग्स होते हैं, लाइक एक एंटी फ्रिक्शन बियरिंग्स होते हैं, एंटी फ्रिक्शन बियरिंग होते हैं और एक आपका हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग होते हैं, हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग्स होते हैं। आप इन जब बियरिंग्स के बारे में पढ़ोगे, यहाँ आप देखोगे कि एक डायनेमिक कैपेसिटी होती है और उसी से हम लाइफ ऑफ बियरिंग भी निकाल लेते हैं, ठीक। डिजाइनिंग पार्ट ऑफ बियरिंग्स आप पढ़ोगे, बहुत अच्छा टॉपिक है और एक छोटे छोटे न्यूमेरिकल यहाँ से बनते हैं, एक एक वन लाइनर न्यूमेरिकल्स बन जाते हैं। तो तीन चार फॉर्मूले आपको याद करके जाना है, वहीं अप्लाई करना है।
फिर आपके पास दूसरा जो पार्ट था एस्टिमेशन वाला पार्ट, इसी टॉपिक का लिखा है ना डिज़ाइन एंड एस्टिमेशन, तो एस्टिमेशन वाला पार्ट यहाँ से स्टार्ट होता है। एस्टिमेशन ऑफ मटेरियल रिक्वायरमेंट, ये थोड़ा सा आपका मोर और लेस आपका थ्योरेटिकल पार्ट है, आपकी डिज़ाइनिंग को सपोर्ट करता है। डिज़ाइनिंग को सपोर्ट इन द सेंस कि आपने कोई भी चीज़ आपको बनानी है तो उसका कॉस्ट एस्टिमेशन लगाना, मटेरियल एस्टिमेशन लगाना, एनर्जी एस्टिमेशन लगाना सबसे बड़ा फैक्टर होता है कि वो इफेक्टिव भी है कि नहीं है, कितना खर्चा आने वाला है। प्लानिंग फेज में सारी चीज़ें आप करते हो, ठीक है। आप लगाओगे कि estimation of weight of simple machine parts का क्या है, क्योंकि वेट का एस्टिमेशन लगाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए क्योंकि जब भी आप कोई भी मशीन पार्ट होता है जनरली वाइब्रेशनल पार्ट्स होते हैं, वाइब्रेशन पार्ट्स होंगे तो उनकी कुछ ना कुछ फ्रिक्वेंसी, नेचुरल फ्रिक्वेंसी होती है। तो हम जनरली इस तरीके से, आप कभी बैठो और कभी ध्यान से सोचो और समझो इस चीज़ को कि क्यों ड्रिलिंग की जो मशीन्स होती हैं और या फिर मैं कहूँ तो ग्राइंडिंग की जो मशीन्स होती हैं वो छोटी क्यों होती हैं, बल्कि नहीं होती। छोटी छोटी आपने ग्राइंडिंग व्हील्स देखोगे आपके घर में, चाकू में जो धार लगाने वाला होता होगा एक ही पहिया घूमता रहता है बस, लेकिन मिलिंग बहुत ही हैवी मशीन्स होती हैं। तो इनको सोचो कि ऐसा क्यों हो रहा है, इनके पीछे कारण क्या है। वेट इनके पीछे एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है, वेट का भी बहुत बड़ा कंसिडरेशन होता है, वही आपकी नेचुरल फ्रिक्वेंसी को वेरिएशन देता है। फिर आपका triangle, hexagon, octagon, cylindrical, frustum of cone and parallo pyramids के बारे में, मतलब इनके किस तरह का डिज़ाइन हम कर रहे हैं, क्यों इस तरह का डिज़ाइन करते हैं, क्या है उसके पीछे का फैक्टर क्या है, ये सब चीज़ें आप यहाँ समझोगे, है ना। Estimation of time for common operations के लिए आप समझोगे कि, कि मान लो आप मशीनिंग ऑपरेशन कर रहे हो, लेथ मशीन पर आप टर्निंग कर रहे हो या फेसिंग कर रहे हो, तो कितना समय लगने वाला है, क्योंकि टाइम एस्टिमेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। टाइम एस्टिमेशन से ही आप बताओगे कि आप दिन में कितने प्रोडक्ट बना सकते हो, इसी से आप बताओगे कि आपकी प्रोडक्टिविटी कितनी है, क्योंकि प्रोडक्टिविटी को ही अगर आपको अपनी प्रोडक्टिविटी पता लगे तो आप मार्केट मार्केट की डिमांड के साथ अपने आप को वेरिएशन देख सकते हो। मार्केट में डिमांड ज़्यादा है तो आपको प्रोडक्टिविटी इन्हेंस करना पड़ेगा। प्रोडक्टिविटी इन्हेंस करने के दो तरीके हो सकते हैं, या तो आप एक्स्ट्रा नया मशीन इंस्टॉल करोगे या फिर आप अपने एस्टिमेशन जो टाइमिंग है बनाने का प्रोडक्ट का उसको कम करोगे ताकि प्रोडक्ट जल्दी बने, यानी कम समय में बनेगा तो ज़्यादा प्रोडक्ट बनेगा, यानी प्रोडक्टिविटी इन्हेंस होगी। तो ये कैलकुलेशंस वहाँ यूज़ की जाती हैं कि कैसे मैं उस चीज़ को कर सकता हूँ, या तो मुझे फिर टाइम कम करने के लिए मुझे कहीं काम कर सकता हूँ, या तो मैं डिज़ाइन में चेंज करूँ, मैं उसका डिज़ाइन प्रॉपर बनाऊँ, या फिर मैं एक एडवांस मशीनिंग का इस्तेमाल करूँ। अभी मान लो कि मैं एक पुराने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो ये सब चीज़ें आप यहाँ से समझोगे कि कौन सा आपके लिए बेनिफिट होने वाला है, कहाँ आपको एस्टिमेशन में आपको कॉस्ट बेनिफिट कहाँ होंगे, तो यहाँ से आप समझ जाओगे। फिर estimation of cost, estimation of cost का मतलब क्या था कि देखो कि कंसेप्ट, ये कॉस्ट का जो कंसेप्ट होता है ना, ये आपको चाहे मटेरियल रिक्वायरमेंट हो चाहे आपका टाइम हो, हर जगह ये इंटरलिंक्ड होता है। मेन जो प्रोडक्शन का मेन जो मोटिव होता है, देखिए आप समझेंगे मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन का जो मेन मोटिव होता है वो या तो तीन चीज़ों पर काम कर रहा होता है। पहला, मिनिमम टाइम में होना चाहिए, मिनिमम कॉस्ट पे होना चाहिए और मैक्सिमम क्वालिटी के साथ होना चाहिए और मैक्सिमम पॉसिबल प्रोडक्टिविटी के साथ होना चाहिए। तो इन चीज़ों, इन सब ऑब्जेक्टिव को मिलाते हुए हम डिसाइड करते हैं कि किस तरीके का मशीनिंग प्रोसेस हमको करना है, क्या उसकी कॉस्ट आने वाली है, क्यों हम मिलिंग की जगह मिलिंग ही कर रहे हैं। मान लो कोई पार्ट मुझे डिज़ाइन करना था, इस पार्ट को मैं मिलिंग से भी बना सकता हूँ, इस पार्ट को फेसिंग टर्निंग से बना सकता हूँ, इसको कास्टिंग से बना सकता हूँ, इसको ड्रिलिंग से बना सकता हूँ, इसको आ, मैं वेल्डिंग भी कर सकता हूँ। तो कौन सा मैं चूज़ करूँगा, ये कैसे पता लगेगा कि आप कौन सा पार्ट चूज़ करेंगे? इसके पीछे अवेलेबिलिटी एक बहुत बड़ा कंसेप्ट है कि वो पार्ट आप, वो कंसेप्ट आपके पास यानी कि वो मशीन अवेलेबल भी हो, ये भी एक रिस्ट्रिक्शन होती है। अदरवाइज भी मैं चूज़ करता हूँ कि कौन सा मुझे ईजी होने वाला है बनाने में, मैन्युफैक्चरेबिलिटी किसकी अच्छी है, मशीनेबिलिटी किसकी ज़्यादा बढ़िया है, दूसरा कि कॉस्ट किसमें कम लगने वाली है और समय किसमें कम लगने वाला है। तो हम इस बिना पर चूज़ करते हैं। तो ये कंसेप्ट्स होते हैं, है ना। और कॉस्ट एस्टिमेशन में और भी चीज़ आप देख सकते हो, लेबर कॉस्ट का भी, लोअर लेबर ओवरहेड एक्सपेंसेस का भी काम होता है। मान लो कि आप किसी एक प्रोजेक्ट पर लगे हुए हो, आपका प्रोजेक्ट ये था कि आपको दस दिन में आपको ये काम करना था, लेकिन आठवें दिन तक आपने काम किया, आपको लग, आपको पता चल गया कि अगर मैं सेम नंबर ऑफ लेबर लगाकर चलूँगा तो दो दिन में पूरा नहीं कर पाऊँगा। तो आप क्या करते हो, कार्य एंड वर्क आप जो रीजनिंग में पढ़ते हो वो यहीं से निकल कर आता है। आप क्या करोगे, अगर आपके पास अभी तक दस एम्प्लॉय काम कर रहे थे, आप दो चार लोगों को, आप पाँच लोग एक्स्ट्रा लगाओगे और उस काम को दो दिन में कंप्लीट करने की कोशिश करोगे। तो यहाँ से आप एस्टिमेट करते हो क्या कि <clears throat> मुझे दो लोगों को एक्स्ट्रा लगाना है, पाँच लोगों को एक्स्ट्रा लगाना भी बेनिफिशियल है कि नहीं है, है ना। क्रैशिंग का कंसेप्ट आता है यहाँ पे ना, इवेंट क्रैशिंग का कंसेप्ट आता है। ये सब चीज़ें आप यहाँ समझ, जब पढ़ोगे तो आप सब समझ जाओगे कि ऐसे काम करते हैं, है ना। वेल्डिंग में कॉस्ट एस्टिमेशन ऑफ वेल्डिंग, देखिए <clears throat> वेल्डिंग एक बहुत एक आ, मतलब आज के समय में एक बहुत ही बेहतरीन मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है। मैक्सिमम जगह वेल्डिंग का इस्तेमाल होने लगा, हम कास्टिंग को वेल्डिंग स्ट्रक्चर से रिप्लेस करते जा रहे हैं। इसके बहुत से बेनिफिट्स हैं क्योंकि कास्टिंग के प्रोडक्ट्स बल्कि होते हैं और वेल्डिंग के लाइट होते हैं। बस इसमें एक रिस्ट्रिक्शन है कि हर एक मटेरियल वेल्डेबल नहीं होते हैं या वेल्डेबिलिटी कम या ज़्यादा हो सकती है, डिफेक्ट्स आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। उन्हीं चीज़ों को हम यहाँ एस्टिमेट करते हैं। कॉस्ट ऑफ मटीरियल कितना लगने वाला है, वेल्डिंग अगर आप करोगे, हो सकता है कि रिवेटिंग की कॉस्ट सस्ती हो, वेल्डिंग की महंगी पड़ जाए। ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। कॉस्ट ऑफ मटीरियल क्या है, उसका फैब्रिकेशन आप कैसे करोगे, क्या आप इजीली वेल्ड कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि ये भी ध्यान में रखने वाली चीज़ें हैं। वेल्डिंग फिनिशिंग और ओवरहेड एक्सपेंसेस जो होता है वेल्डिंग से रिलेटेड, वो सब आपको यहाँ काउंट करना है। फिर आपका पेपर वन के ही सेट सेक्शन बी में आपका एक पार्ट आता है इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का। देखिए इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग जो होता है एक अपने आप में बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। अगर आप इसको ध्यान से पढ़ोगे तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है सब्जेक्ट को पढ़ने में। लेकिन मैं ये, ये भी यकीन के साथ कह सकता हूँ कि इसको पढ़ने के लिए बहुत ही बड़ा जिगर चाहिए, जिगर चाहिए बैठने के लिए, इसको समझने के लिए, क्योंकि ये एकदम इंडस्ट्री स्पेसिफिक सब्जेक्ट है। अगर आप इंडस्ट्री में काम किए हुए हो तो आपको ये एकदम पानी की तरह समझ में आएगा। अगर आप इंडस्ट्री में काम नहीं किए हुए हो तो ये आपके पानी की केमिस्ट्री की तरह ही डिफ़िकल्ट भी है। इसमें एक्सेप्शनली केसेस भी बहुत से मिलने लगेंगे। तो इसको ध्यान से आप इसकी थियोरेटिकल पार्ट को पढ़ते चलें। बहुत इंपॉर्टेंट होता है प्लांट लेआउट या प्रोसेस लेआउट के बारे में आप पढ़ेंगे, यहाँ से डिफरेंट टाइप ऑफ लेआउट के बारे में। यहाँ से आपको डेफिनेटली दो तीन क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। फिर स्टैंडर्डाइजेशन के बारे में आप पढ़ेंगे। स्टैंडर्डाइजेशन बहुत यूनिक फीचर है इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद जो हुआ है, क्योंकि अगर आप स्टैंडर्ड पार्ट्स नहीं बनाओगे तो आप मार्केट में अवेलेबिलिटी कम हो जाएगी। अभी आप मार्केट में जाते हो, आप कहते हो कि मुझे यार एम फाइव का बोल्ट दे दो, एम ट्वेल्व का बोल्ट दे दो, ईजिली वो आपको दे देता है। अगर स्टैंडर्ड नहीं होता तो आप उस मशीन को ले जाते हो, उस मशीन का छेद नपवाते, फिर वो आपको एक बोल्ट देता। ऐसा करना बहुत टिपिकल है। तो इसलिए स्टैंडर्डाइजेशन को पढ़ना है, इसको समझना है। क्वालिटी कंट्रोल को पढ़ना है। क्वालिटी कंट्रोल में आपको डिफरेंट टाइप ऑफ आप चार्ट्स पढ़ोगे। आपके पास जनरली दो प्रकार के चार्ट चार्ट्स होते हैं। एक आपका होते हैं एट्रीब्यूट चार्ट्स के बारे में आप पढ़ोगे, टाइप ऑफ एट्रीब्यूट चार्ट क्या है। क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है कि आपको चार चार्ट्स के नाम दे देगा, एक्स आर पी सी के नाम दे देगा और बोलेगा इनमें से कौन सा एट्रीब्यूट चार्ट है और कौन सा कंट्रोल चार्ट है। तो आपको वो समझना है किस प्रकार के चार्ट को क्या बोलते हैं, कौन सा चार्ट क्या थ्योरी है उसके पीछे, कहाँ कौन सा चार्ट इस्तेमाल किया जाता है, वो आप यहाँ समझेंगे। वर्क स्टडी के बारे में समझेंगे। वर्क स्टडी एक अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है आपका प्रोडक्शन लाइन में। जब भी आप किसी प्रोडक्शन इंडस्ट्री में काम करेंगे, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को ध्यान से अगर काम किया होगा या उसके बारे में सोचा है, समझा होगा, तो वहाँ पर वर्क स्टडी की जाती है। वर्क स्टडी में जनरली हम क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट साइंस का इस्तेमाल करते हैं और उनके थ्रू हम निकालते हैं कि किस पार्ट को करने में कितना टाइम लगेगा। फ्लो डायग्राम के थ्रू हम मटेरियल का मूवमेंट देखते हैं और चेक करते हैं कि क्या कहीं पर मैं उसको मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट, अगर कहीं पर बॉटल नेक कंडीशन आ रही है कि मान लो यहाँ से आने वाले चार लोग यहाँ काम कर कर एक मटेरियल देते हैं यहाँ पे, लेकिन परफॉर्म एक ही आदमी कर रहा है, तो उसके पास बल्क में मटेरियल इकट्ठा हो जाएगा। तो मैं यहाँ देखूँगा कि यार मैं कैमरे से नज़र रखते हुए ऊपर से देखूँगा, मॉनिटरिंग करता रहूँगा और चेक करता रहूँगा कितना समय यहाँ पर होल्ड हुआ है। अगर मुझे लगा कि यहाँ पे होल्ड ज़्यादा हो रहा है तो मैं यहाँ पर एक और गेटवे को बढ़ा दूंगा, तो यहाँ से आधा मदर इधर आधा इधर चला जाएगा, तो मेरा टाइम बच जाएगा। तो इसी टाइम मैं देखता हूँ कि कैसे मैं अपने प्रोसेस को फास्ट बना सकता हूँ, क्या उसके फ्लॉज हैं उनको हटा सकता हूँ। ठीक है, मटेरियल का मूवमेंट आप इजीली देख पाओगे, क्योंकि असल में क्या होता है कि मान लो, मैं आपको थोड़ा ओवरव्यू दे देता हूँ यहीं पर ही। मान लो कि आप इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, आपको एक प्रोसेस लाइन पर आपको लगा दिया, आपको देखना है कि गाड़ी कहाँ कहाँ से क्या क्या उसमें असेंबलिंग लाइन में लगा दिया। आप देख रहे हो गाड़ी में पहले पहिया लगा, फिर इंजन बैठा, फिर टायर वो का, इस तरीके का प्रोसेस आपने देखा। फिर आपसे रिपोर्ट मांगेंगी, बताओ भैया अभी दस दिन हो गए, क्या रिपोर्ट है। आप क्या करोगे? आप क्या करते हैं इसके लिए ईजी बनाने के लिए, आप हर चीज़ वर्बल तो बता नहीं सकते, इतना टाइम नहीं होता। मीटिंग में क्या करते हैं, चार्ट बने होते हैं, चार्ट में बताएंगे सर हम अभी यहाँ बैठे हुए हैं, चार्ट में सारा प्रोसेस लिखा हुआ, आप बता दोगे अरे सर असेंबली लाइन में इस जगह है, प्रोसेस नंबर एस टेन पर बैठे हुए हैं। इस तरह का काम हम यहाँ करते हैं वर्क स्टडी।
फिर प्रोडक्ट प्लानिंग एंड कंट्रोल का पार्ट आता है। प्रोडक्ट प्लानिंग एंड कंट्रोल क्या होता है, जब भी कोई प्रोडक्ट या तो लॉन्च किया जाता है मार्केट में न्यू प्रोडक्ट, या फिर कोई पुराना ही प्रोडक्ट है उसमें हमने कोई इंप्रूवमेंट कर दिया, या फिर हमने पुराने ही प्रोडक्ट को दोबारा अगले सीज़न में लाने के लिए सीजनल प्रोडक्ट है उसके लिए हम अभी प्लानिंग पहले से ही कर कर रखते हैं। प्लानिंग में हम ये करते हैं, हम देखते हैं कि यार क्या नया प्रोडक्ट मार्केट में चल पाएगा कि नहीं चल पाएगा। हम फोरकास्टिंग करते हैं। फोरकास्टिंग मतलब ऐसा तो नहीं है कि मैंने नया प्रोडक्ट बना, नया प्रोडक्ट निकाला मार्केट में और उसकी मैंने दस करोड़ क्वांटिटी बनाकर रख दी। पहले मैं फोरकास्टिंग करूँगा, मैं देखूँगा कि आपने देखा होगा आपके घर में बहुत से लोग सर्वे वाले आते होंगे, एक कई बार आते हैं कि आप कौन सा नमक खाते हैं या आप कौन सा टूथपेस्ट इस्तेमाल करते हैं, ये सब सर्वे कराया जाता है फोरकास्टिंग के लिए। इसी के बेस पर कंपनीज तय करते हैं कि उन्हें कितना प्रोडक्ट बनाना है, किस क्वांटिटी में बनाना है, किस समय उसको लॉन्च करना है। ये सारा काम फोरकास्टिंग के थ्रू किया जाता है। अगले साल हम क्या बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, कितना बनाएंगे, कहाँ बनाएंगे और कैसे बेचेंगे, ये सारा काम फोरकास्टिंग का होता है। ठीक है, फिर आपके पास थोड़ा आगे पार्ट है इन्वेंट्री कंट्रोल का। इन्वेंट्री कंट्रोल का पार्ट मतलब आप कितना इन्वेंट्री रखने वाले हो। इन्वेंट्री का मतलब होता है आपका स्टॉक, आप कितना स्टॉक रखोगे, कब रखोगे, क्यों रखोगे, कैसे रखोगे, कहाँ रखोगे, कितनी उसकी कॉस्ट आएगी, आपको रखना है कि नहीं रखना है, ये सब डिसाइड करते हो इन्वेंट्री कंट्रोल से। मटेरियल हैंडलिंग, मटेरियल हैंडलिंग के लिए आपके पास बहुत से इक्विपमेंट्स होते हैं। आप हो सकता है मैन मैनली उसको हैंडल कर रहे हो, जैसे छोटा हमारे यहाँ छोटे छोटे गोदाम होता है तो आप आदमी ही अपने कंधों पर लोडिंग अनलोडिंग कर रहा होता है तो उसकी कॉस्ट हो सकता है उसको ईजी पड़, उसको कम लगती होगी। कहीं बड़े बड़े स्टोर होते हैं वहाँ पर टाइम ज़्यादा, वहाँ पर एक दिन में काफ़ी बल्कि हैंडलिंग होती है तो वहाँ पर मशीन्स लगी होती हैं, तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट इक्विपमेंट्स इसके लिए यूज़ किए जाते हैं। फोक लिफ्टर होते हैं और आपका ट्रांसपोर्टिंग बेल्ट्स होती हैं, डिवाइसेस होती हैं बहुत सारी। फिर आपका आता है इंडस्ट्रियल सेफ्टी। इंडस्ट्रियल सेफ्टी भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इस पर काफ़ी फोकस किया जाता है, क्योंकि इंडस्ट्री जो होती है एक ऐसा एरिया होता है जहाँ पर हजार्ड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि आप अगर सेफ्टी से काम नहीं करोगे तो आपके साथ कुछ ना कुछ मिस हैपनिंग होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो उसी के लिए इंडस्ट्रियल सेफ्टी को पढ़ना और जानना काफ़ी नीड ज़रूरी होता है। इसमें इसी में आपको बताया जाएगा कि आपको इंडस्ट्री का एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए, एयर सर्कुलेशन होना चाहिए नहीं होना चाहिए, आपको किस एरिया में जाना है कि आप प्रोहिबिटेड है, किस एरिया में नहीं जाना है, कहाँ स्मोकिंग करनी है कहाँ नहीं करनी है, ये सारी चीज़ें आपको इस चीज़ में पता चल जाएगा इंडस्ट्रियल सेफ्टी में। चलिए आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग का paper two section one, section one में आपके पास आता है थर्मल इंजीनियरिंग। बेसिक सिलेबस है, जो थर्मल का सिलेबस होता ही है, आप जितने भी एग्जाम्स की तैयारी करते आए होंगे आप वहाँ इसको पढ़ते होंगे। थर्मल लिखा हुआ है, थर्मोडायनेमिक्स नहीं लिखा हुआ, इसको ध्यान से देखना है। थर्मल है इसीलिए बॉयलर आ गया, थर्मोडायनेमिक्स होता तो बॉयलर नहीं आता। तो थर्मल इंजीनियरिंग में बॉयलर्स आपको पढ़ने हैं, आपको स्टीम एंड गैस टर्बाइंस के बारे में पढ़ना है, एयर कंप्रेसर्स पढ़ना है, सेम सिलेबस है जो होता है।
फिर आपका रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग का पार्ट है, आपको रेफ्रिजरेशन पढ़ना है, सीओपी निकाल निकालना, वेरियस साइकिल्स पढ़ने हैं, वेपर कंप्रेशन सिस्टम पढ़ना है, रेफ्रिजरेंट और एयर कंडीशनिंग के बारे में आपको पढ़ना है। जो बेसिक सिलेबस है वही है। सेक्शन ए तो सबका बिल्कुल वैसा ही है जैसा होता ही है generally. Hydraulics and hydraulic machine से आपका फ्लूइड प्रॉपर्टीज, फ्लूइड मैकेनिक्स के बारे में आपको यहाँ पढ़ना है। मैंने टॉपिक वाइज यहाँ तोड़ कर रखा हुआ है, आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड करें और इन टॉपिक्स को टॉपिक वाइज प्रिपेयर करें, हर चीज़ को लगभग पढ़कर जाएँ ताकि आपको वहाँ पर कोई दिक्कत ना हो। देखिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग में इस बार ये टॉपिक जो बढ़ गया है चैनल वाला है, जनरली पढ़ते नहीं है, लेकिन अब इस बार आपको पढ़ना पड़ेगा, अंदर जाना पड़ेगा। फ्लूइड मशीन्स के बारे में और पंप्स के बारे में भी अच्छे से पढ़ कर जाएँ। पंप से क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, उसको ध्यान से पढ़ेंगे। फिर आपका सेक्शन बी में सबसे पहले आता है मैन्युफैक्चरिंग साइंस या मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस। आपको डिफरेंट डिफरेंट मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस आपको पढ़ने हैं। ये जनरली हम पढ़ते भी हैं, मेटल फॉर्मिंग प्रोसेस के बारे में पढ़ते हैं या फॉर्मिंग में डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस आते हैं। इसमें रोलिंग, ड्राइंग और फोर्जिंग, ब्लैंकिंग, पंचिंग सारा आप यहाँ पढ़ोगे, उनके बारे में पढ़ोगे। देखो classification on the basis of properties of deformability के क्लासिफिकेशन को पढ़ोगे। आप वेल्डिंग को पढ़ोगे, डिफरेंट डिफरेंट वेल्डिंग प्रोसेस के बारे में पढ़ोगे, वेल्डिंग के डिफरेंट मटीरियल, आप वेल्डिंग और डिफरेंट मटीरियल इंडस्ट्रीज़ के बारे में पढ़ोगे। आप पढ़ोगे कि किस किस मटीरियल की वेल्डिंग कैसे की जाती है, क्योंकि वेल्डिंग हर मटेरियल की नहीं की जा सकती और किसी मटेरियल की वेल्डिंग किसी proper type of welding process से ही की जा सकती है। जैसे कि एक क्वेश्चन क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा था, कास्ट आयरन की वेल्डिंग किस वेल्डिंग प्रोसेस से की जाती है, जनरली पूछा जाता है तो गैस वेल्डिंग से किया जाता है। यह आपको कारण के सहित समझना है कि क्यों गैस वेल्डिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्यों नहीं कर रहे हैं। अगर आप लोगों के पास, अगर आप लोगों ने इन चीज़ों को पढ़ा हुआ है तो वेल एंड गुड है, अगर नहीं पढ़ा है तो मुझे कमेंट बॉक्स में एक बार लिख कर बताएँ, तो मैं आ, कोशिश करेंगे कि आपके लिए पूरा का पूरा प्रोडक्शन इंजीनियरिंग का, मटेरियल साइंस का हम जल्दी से कुछ ना कोई वीडियो लॉन्च करें और आपको पूरा डिटेल्ड जो पूरा प्रोडक्शन और इंडस्ट्रियल वाला पार्ट है उसको समझाया जाए, आपको पढ़ाया जाए। एक बार कमेंट जरूर कीजिएगा आपको क्या आपके पास ये मटीरियल्स हैं अवेलेबल या नहीं है। फिर आपके पास फाउंड्री प्रैक्टिसेस आती हैं। फाउंड्री प्रैक्टिस, फाउंड्री क्या होता है, कास्टिंग की बात कर रहा है जनरली। मोल्डिंग, कास्टिंग प्रैक्टिस क्या है, मोल्डिंग, मोल्डिंग कैसे बनाते हैं कास्टिंग के लिए, क्या क्या किस तरह का मोल्ड मटेरियल होता है, कितने प्रकार के मोल्ड होते हैं, कैसे बनाए जाते हैं, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पढ़ना है। फिर आपके पास स्पेशल कास्टिंग प्रोसेस भी हैं, वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं। फिर आता है पाउडर मेटलर्जी। देखिए पाउडर मेटलर्जी एक नया type of welding manufacturing process है जो आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। पाउडर मेटलर्जी को इस्तेमाल किया जाता है, है ना। और इसमें जनरली क्वेश्चन भी जो पूछा जाता है वो जनरली पाउडर मेटलर्जी से क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि ऐसा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कौन सा है जिसमें आप डेंसिटी को वेरी करा सकते हो। क्या डेंसिटी को वेरी करा सकते हो, ऐसा कौन सा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है, प्रोडक्ट के अंदर डेंसिटी वेरिएशन ला सकते हो, पाउडर मेटलर्जी के थ्रू लाया जा सकता है।
ठीक है। <clears throat> इसका मतलब है कि आपको यहाँ इसके अंदर आप पहले यहाँ पर डेंसली पार्टिकल्स डालो, फिर लाइट डेंस पार्टिकल डालो, फिर लाइट डेंस पार्टिकल डालो, फिर इनको सबको स्क्वीज़ कर दो, दबा दो, सिंटरिंग कर दो उन सबका। फिर आपका जो प्रोडक्ट बनेगा वो उसमें डेंसिटी वेरिएशन होगा, नीचे डेंसिटी हाई होगी, ऊपर डेंसिटी लो जो मिनिमम हो जाएगी। तो इस तरह का प्रोडक्ट भी आप पाउडर मेटलर्जी से बना सकते हो। फिर आता है आपके पास, फिर आपके पास आता है machine tool technology and maintenance का पार्ट आता है। ये भी एक अच्छा पार्ट है। मशीन टूल टेक्नोलॉजी को पढ़ना है, मशीन टूल्स क्या होते हैं, क्या होता है मशीन टूल और क्या होता है मशीन, इनमें क्या डिफरेंस है, ये बेसिक थ्योरी है। मशीन टूल एंड मशीन में क्या डिफरेंस है आप यहाँ से समझोगे। डिफरेंट डिफरेंट मशीन टूल्स के बारे में पढ़ोगे, लेथ के बारे में पढ़ोगे, मिलिंग के बारे में, shaping, planing and slotting machines के बारे में, ड्रिलिंग एंड बोरिंग मशीन और ग्राइंडिंग मशीन्स के बारे में आप यहाँ से डिटेल में पढ़ोगे और कैसे वो काम करते हैं। जिग्स एंड फिक्चर्स पढ़ोगे, कूलिंग प्रोसेस के बारे में पढ़ोगे जो मशीन्स में यूज़ किए जाते हैं। वर्कशॉप प्रैक्टिस के बारे में पढ़ोगे, एक नया एलिमेंट आपके सिलेबस में है। जनरली पढ़ते तो हैं फर्स्ट ईयर में इसको, लेकिन इसका डिटेल में पढ़ना थोड़ा सा यहाँ आपको पड़ेगा। वर्कशॉप टेक्नोलॉजी के बारे में, उसमें आपको कारपेंट्री के बारे में पढ़ना है, फाउंड्री के बारे में पढ़ना है, आपका स्मिथी के बारे में पढ़ना है, जो स्मिथ आप वर्क करते हो फाउंड्री में आपने सीखा होगा इन चीज़ों को, और शीट मेटल शॉप के बारे में, फिटिंग शॉप के बारे में, पेंटिंग शॉप, मशीन शॉप और मेटल फिनिशिंग प्रोसेसेस के बारे में आप यहाँ पढ़ोगे। इसका डिटेल्ड सिलेबस जो है इनके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। कोशिश यही रहेगी कि आपको पूरा एक पूरा का पूरा सिलेबस आपको टॉपिक वाइज समझा दिया जाए, पढ़ा दिया जाए। तो जुड़े रहे आप। आप एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि आपका किस किस टॉपिक में आपको प्रॉब्लम्स ज़्यादा हैं, कहाँ आपके पास सेक्शन बी का सिलेबस है या फिर आपके पास सेक्शन बी का पूरा स्टडी मटेरियल है या नहीं, आप इसको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। फिर उसको आगे प्रोसेस उसी हिसाब से किया जाएगा जैसा आपका रिस्पॉन्स होगा। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इतना सिलेबस आपको, सिलेबस को ध्यान से समझ कर जाएं और पेपर में सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ें, उतना ही लेवल का पढ़ें जो पूछा गया है, अननेसेसरी चीज़ें ना पढ़ें बिल्कुल भी। तो thank you for watching and आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप आगे भी चैनल के साथ जुड़े रहें और अपने कमेंट्स और लाइक कर कर बताएं कि आपको कैसा लगा और क्या आपने मैकेनिकल के लिए जो सिलेबस आपका डिस्कशन हुआ आपको समझ में आया कि नहीं आया और किस तरह से आप सेक्शन बी के लिए प्रिपेयर करने वाले हैं, इस चीज़ को आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चलिए आज तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते रहेंगे आपसे। All the best.